साथियों नावस्कार मेरा नाम नीरज है और ये लोकडाउन का दोर है इस दोर में हम कुछ-कुछ ऐसा कर रहे हैं जो हमें पसंद है बहुत सारी पसंदों में से एक पसंद ये भी है कि आप अपने पसंदीदा शायर के कुछ शेर, कुछ अशार, कुछ गजलें, कुछ नजमें पढ़ें तो मैंने भी चुना है हस्ती मलहस्ती को हस्ती मलहस्ती की बहुत सारी रचनाय मुझे पसंद है उनमें से ही एक रचना को मैं आप सब के लिए पढ़कर सुनाना चाहता हूं एक जगे वो लिखते हैं कि वो भी चुपचाप है इस बार वो भी चुपचाप है इस बार ये किस्सा क्या है वो भी चुपचाप है इस बार ये किस्सा क्या है तुम भी खामोश हो सरकार ये किस्सा क्या है वो भी चुपचाप है इस बार ये किस्सा क्या है तुम भी खामोश हो सरकार ये किस्सा क्या है सिर्फ नफरत ही थी मेरे लिए जिनके दिल में हो गए वो भी तरफदार ये किस्सा क्या है सामने कोई भवर है न तला तुम फिर भी तला तुम मतलब हाई वेप्स जो आर भाटादी से हम कह सकते हैं सामने कोई भवर है न तला तुम फिर भी छूती जाए है पतवार ये किस्सा क्या है बैठते जब हैं खिलोने वो बनाने के लिए उनसे बन जाते हैं हतियार ये किस्सा क्या है मैं इसे दोहराना चाहूंगा, वो कहते हैं कि बैटते जब हैं, खिलोने वे बनाने के लिए, उन से बन जाते हैं हथियार ये किस्सा क्या है, वो जो खिस्से में था शामिल, वो जो खिस्से में था शामिल, वो ही कहता है मुझे, मुझे को मालूम नहीं यार, ये किस्सा क्या उनकी एक किताब है प्यार का पहला खत जदीत सिंग्ने गजल भी गई है प्यार का पहला खत लिखने में वक्त तो लगता है उसी किताब की एक नजब जो मुझे बहुत पसंद आई हो मैं आपके लिए पढ़कर सुनाता हूँ वो कहते हैं कि क्या खास क्या है आम ये मालूम है मुझे किसके है कितने दाम ये मालूम है मुझे हम लड़ रहे हैं रात से लेकिन उज़ालों पर होगा तुम्हारा नाम ये मालूम है मुझे खेरात में जो बाट रहा हूँ उसी के कल देने पड़ेंगे दाम ये मालूम है मुझे रखते हैं कह कहूं में छुपा कर उदासियां ये मैं का दे तमाम ये मालूम है मुझे और आखिर में वो कहते हैं कि जब तक हरा भरा हूँ, जब तक हरा भरा हूँ, उसी रोज तक हैं बस, सारे दुआ सलाम, ये मालूम है मुझे